हेलो एवरीवन, एक और नए वीडियो में स्वागत है। मेरा नाम Pratyay Prakash है और आज मंथली expiry है। अ, अभी 9:35 हो रहा है लगभग। एंड मार्केट देखो ट्राई किया था यहाँ पर आज के हाई को क्रॉस करने का, जैसे मैंने मार्क करके रखा है। तो ये हाई को क्रॉस करने ही वाला था। मैं सोचा था कि यार एंट्री लूँ कि नहीं लूँ, बट वही है कि प्रीमियम में कुछ खास मूवमेंट नहीं आ रहा था। देखो प्रीमियम यहीं का यहीं था, मतलब ओवरऑल मैं बस वेट कर रहा था कि अपसाइड की तरफ कोई कैंडल क्लोज करेगा ना तब मैं एंट्री लूँगा। Then वैसा कोई सेटअप बना नहीं, ठीक है। एंड मार्केट वहाँ से एसएल हंटिंग, यहाँ से जितने भी लोग बाइंग कर रहे थे ना उन सारे लोगों का एसएल हिट हुआ। लेकिन ऐसा नहीं है कि मार्केट यहाँ से फॉल कर जाएगा। 26,000 लेवल को निफ्टी ब्रेकआउट कर चुका है और आज बिल्कुल, अ, एक रेंज में ओपन हुआ था, मतलब एकदम साइडवेज ओपन हुआ था, कोई gap up gap down open नहीं हुआ था। और अगर हम लोग bank nifty का बात करें तो bank nifty भी एक रेंज में मूव कर रहा है अभी ऐसे ऐसे, ठीक है। कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है आज कि nifty 50 में एक अच्छा मूव देखने को मिलेगा। अब या तो वो आधा घंटा के अंदर देखने को मिलेगा या फिर वो दोपहर में देखने को मिलेगा। बीच में ऐसा नहीं है कि, अ, बारह, बारह बजे या फिर ग्यारह बजे देखने को मिलेगा। अगर देखो यहाँ पर भी प्राइस एक्शन क्या बता रहा है, ये जो रेड कैंडल बना है ना काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल बना है, ठीक है। तो यहाँ पर उतना फास्ट बाइंग नहीं आ रहा है। अगर बाइंग वापस आए ना तो अगला यहाँ से अगर कोई बड़ा सा ग्रीन कैंडल बना देगा ना तो ये इजीली ब्रेकआउट कर देगा आज के हाई को, एंड मैं, मैं यहाँ पर एक कॉल साइड की तरफ ट्रेड एग्जीक्यूट करूँगा। बट सेलिंग भी है। अब देखो यार मार्केट में अगर सेलर नहीं रहेगा तो उनको लॉस कैसे होगा, ठीक है, या फिर कोई बायर्स नहीं रहेगा ज़्यादा अमाउंट में तो उनको लॉस कैसे होगा। तो यही है अभी का मार्केट यही चल रहा है, देख सकते हो बाइंग में तो जा रहा है, बट सेटअप का वेट करेंगे। ऐसा छोटा मोटा कैंडल्स बनाने से कोई फ़ायदा है नहीं। अ, इस तरीके का कैंडल और इस तरीके का कैंडल, ये जो छोटा छोटा कैंडल बनता है, दोनों के बीच में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस होता है। ये रेड कैंडल बनता है एक ऑपरेटर के थ्रू, मतलब जिसमें बहुत बड़ा पैसा इन्वॉल्व हो, और ये छोटा मोटा कैंडल बनता है रिटेलर्स के थ्रू जिसमें काफ़ी कम कैपिटल से ट्रेड हो रहा है। तो कम कैपिटल से ट्रेड हो रहा है तो उसमें ट्रेड करेंगे ही नहीं, क्योंकि प्रॉफिट भी कम होगा, प्रॉफिट होगा ही नहीं लगता है, ऐसा माना जाता है। प्रॉफिट तो फिर होगा नहीं क्योंकि प्रीमियम में डीके देखने को मिलेगा। तो let's see, wait करते हैं सेटअप का। वैसे आज भी मेरा एग्ज़ाम है <laughs> ये सब छोटा मोटा प्रॉब्लम्स आते रहता है एग्ज़ाम से रिलेटेड ये सब। एंड आज मेरा पेपर जो है वो है इम्यूनोलॉजी, हमारा इम्यून सिस्टम किस तरीके से काम करता है, W B C, R B C, ये सब। आर बी सी तो इम्यून सिस्टम में नहीं होता है, डब्ल्यू बी सी होता है। पता नहीं कितने लोग नाम सुने होंगे, लिम्फोसाइट्स, ये सब। तो वो स-, तो इस चीज़ का एग्ज़ाम है। एंड अभी देखते हैं, पंद्रह बीस मिनट वेट करता हूँ, दस बजे तक वेट करता हूँ। दस बजे तक अगर कोई सेटअप बनता है तो मैं ट्रेड लूँगा, वरना <clears throat> आज के दिन ट्रेड नहीं करेंगे, ठीक है। क्योंकि क्या बिग डिके हो रहा है, प्रीमियम में डिके हो रहा है, देखो मार्केट फॉल नहीं कर रहा उतना, लेकिन डिके ज़्यादा हो रहा है। expiry है यार, क्या ही कर सकते हैं। Nifty 50 bank nifty भी साइडवेज है, तो वेट करते हैं, देखते हैं कोई सेटअप बने तो मैं आपको अपडेट करता हूँ। तो एक एसएल हंटिंग करने के बाद मार्केट वापस ऊपर की तरफ मूव कर रहा है, ठीक है। एंड मुझे लगता है कि ये एक जेन्युइन मूव होगा, तो मैं अभी स्कैल्पर मोड ऑन करता हूँ और ज़्यादा क्वांटिटी से नहीं, पाँच लॉट से करते हैं। पाँच लॉट यानी वन ट्वेंटी फाइव। इस कैंडल के क्लोज होने का वेट करते हैं, ठीक है, वरना फोमो में आके तो ट्रेड लेना नहीं है, क्योंकि इस जोन पे सेलर है, ठीक है। क्या मैनिपुलेशन है यार, क्या क्या लॉस होता है यहाँ पर लोगों को। अगर कोई ट्रेड लेता, मैंने यहाँ पर लिख तो दिया था, बट अगर कोई ट्रेड लेता, खुद सोचो यार कितना झटका लगता उसको एक सेकंड के अंदर। इसलिए इसलिए बोला जाता है थोड़ा सा सेटअप का वेट करना चाहिए। वापस ऊपर की तरफ मूव कर रहा है एंड क्या ये ओके, यहाँ पर मैंने ट्रेड को एग्जीक्यूट कर लिया है, ठीक है। एंड मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो है ना, ये कैंडल ब्रेकआउट कर देगा एंड लेट्स सी क्या होता है। अभी छोटा मोटा लॉस चल रहा है और इस कैंडल के क्लोज होने का वेट करते हैं। अभी अप्रॉक्स चार सौ तीन सौ का लॉस चल रहा है एंड ऊपर से ये रिजेक्शन ले लिया है। बाइंग आना चाहिए यार, यहाँ पर अच्छा बायर्स है। एंड ओवरऑल अभी दो सौ का लॉस चल रहा है, शायद थोड़ा सा ऊपर बाई हो गया है, बट कोई बात नहीं, जाएगा तो ऊपर ही। एक बार इस लेवल का ब्रेकआउट कर दे, अच्छा प्रॉफिट फिर होगा। इस लेवल का ब्रेकआउट कर दे। अभी कॉस्ट टू कॉस्ट पे आ चुके हैं, लेट्स सी क्या होता है इसमें। ये कैंडल अगर बुलिश कैंडल क्लोज करता है ना तो प्रीमियम में और स्पाइक देखने को मिलेगा।
ओके, कॉस्ट टू कॉस्ट पे आ चुके हैं। वन स्पाइक एंड गेम ख़त्म। यहाँ पर बाइंग का ही प्लान क्यों किया, जानबूझ के किया है क्योंकि सेलिंग हो नहीं रहा यहाँ पर सही तरीके से। बट यार ऐसा ऐसा कैंडल क्लोज करे, ईएमए के नीचे इस तरीके का कैंडल क्लोज किया तो मैं ट्रेड को कट कर दूंगा, क्योंकि लूजिंग ट्रेड होल्ड करना फालतू होता है। देखो मैंने इस ट्रेड को कट कर दिया है छोटे से लॉस में, क्योंकि ये जो कैंडल बन रहा है ना ये काफ़ी ख़राब कैंडल बन रहा है। एंड एस एल हंटिंग देखो ट्रेड क्लोज करना काफ़ी ज़रूरी था। कैसा मार्केट है यार, मतलब मार्केट तो सही है बट <laughs> इस जोन पे सेलर है, काफ़ी अच्छा सेलर है और वो लोग हार नहीं मान रहा है। लगता है बड़ा क्वांटिटी डालना पड़ेगा, लगभग दस बीस हज़ार क्वांटिटी डालेंगे ना तो इन लोग तुरंत बाहर निकल जाएगा। अभी मुझे जानते नहीं है ये लोग। <laughs> ओके, क्या इसको हम लोग मैनिपुलेशन बोल सकते हैं? नहीं, इसको प्राइस एक्शन बोलेंगे। मार्केट इस जोन पर सेलर है तो सेलिंग कर रहे हैं, यहाँ पर मैनिपुलेशन किस बात का। फोर सिक्सटी एट रुपीज़ का लॉस हुआ सिंगल ट्रेड में। फोर सिक्सटी एट रुपीज़, देख रहे हो कितना छोटा लॉस है। एक सौ पच्चीस क्वांटिटी लिया था तो मतलब चार पॉइंट से भी कम लॉस, ऑलमोस्ट चार पॉइंट ले लो, फोर सिक्सटी एट का लॉस हुआ है। देखो यार मैं अभी सेलिंग का प्लान इसीलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मार्केट छब्बीस हज़ार लेवल को क्रॉस करके ऊपर सस्टेन कर रहा है, तो सेलिंग की तरफ जाने से कोई मतलब नहीं बनता। मतलब एक होता है ना रिवर्सल ट्रेड, रिवर्सल ट्रेड मैं बहुत कम करता हूँ। चलो ठीक है, कोई बात नहीं, अगर कोई दूसरा सेटअप बनता है तो काफ़ी छोटा लॉस लिया था मैंने, अगर कोई दूसरा सेटअप बनता है तो ट्रेड में एग्जीक्यूट करूँगा एंड आप लोगों को दिखाऊंगा। सेम स्ट्राइक प्राइस पे करेंगे। एक बात बोलूँ, ये कैंडल बनने के बाद मार्केट छोटा सा पुल बैक लेने के बाद दोबारा नीचे गिरना चाहिए था, तो ये कैंडल केवल बनता है एसएल हंटिंग के लिए एंड मार्केट एसएल हिट कर दिया जैसा मेरा आपने देखा होगा, एंड दोबारा एकदम उसी रेंज में वापस चला गया। इसका मतलब यह है ना कि ये ये सेलिंग नहीं हुआ है, ये केवल एसएल हंटिंग का कैंडल है, उसके अलावा और कुछ नहीं है। एंड ईएमए से देखो मार्केट कितना अच्छा रिजेक्शन कैंडल बना रहा है। तो मेरा अभी भी ट्रेड बुलिश साइड ही है, कॉल साइड ही है, लेकिन प्रॉब्लम ये है ना कि bank Nifty सपोर्ट करना चाहिए, bank Nifty सपोर्ट नहीं कर रहा है। देख सकते हो bank Nifty एक रेंज में मूव करने लग रहा है, मतलब काफ़ी ज़्यादा साइडवेज है, तो ये भी प्रॉब्लम है थोड़ा सा। एंड bank Nifty में सेलिंग की तरफ थोड़ा जा रहा है, सेलिंग नहीं बोल सकते बट हाँ साइडवेज की तरफ हो चुका है, मतलब कोई मोमेंटम नहीं दिखा रहा है। देख सकते हो यहाँ पर कितना अच्छा ये कैंडल क्लोज होने दो फिर मैं एग्जीक्यूट करूँगा ट्रेड। ओके, एक छोटा सा पुल बैक, मैंने इस, इस ट्रेड में दोबारा एंट्री लिया है एंड काफ़ी सही है। अगर मार्केट इस लेवल का ब्रेकआउट कर देना, ओके देखते हैं इस ट्रेड को होल्ड करेंगे एंड एक डिसेंट प्रॉफिट निकाल के जाएंगे। अभी 300 का लॉस चल रहा है, 468 रुपीज़ का शायद लॉस था इसमें। Let's see इस लेवल पे ऊपर अगर कोई ग्रीन कैंडल क्लोज कर देना तो यहाँ पर जितने भी लोग सेलिंग कर रहे थे ना वो सारे लोग निकलेंगे मार्केट से, मार्केट आराम से उनको निकाल देगा। एंड बस अगर यहाँ से दोबारा रिवर्स हो जाता है, आज के दिन ट्रेडिंग बंद हो सकता है, मार्केट आज भी साइडवेज हो सकता है। फिर निफ्ट, nifty 50 का expiry है तो क्या। ओके, यहाँ पे सेलिंग तो फास्ट नहीं आना चाहिए। ये कैंडल ईएमए के नीचे अगर कोई कैंडल क्लोज कर देगा ना तो मैं ट्रेड को कट कर दूंगा, कोई फ़ायदा नहीं है लूजिंग ट्रेड को होल्ड करने से। एंड अगर ब्रेकआउट आता है तो अच्छा ब्रेकआउट आएगा। 200 का भी लॉस चल रहा है, 468 का लॉस था, एक रिजेक्शन बना देता है यार। ये कैंडल काफ़ी अच्छा है, नीचे से रिजेक्शन है, बस एक बुलिश कैंडल क्लोज करना चाहिए। लॉन्ग पोजीशन, वाह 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 भाई, एटलीस्ट यहाँ तक आ जाओ, मज़ा आ जाएगा। यहाँ तक आ जाइए एंड इस जोन के नीचे मेरा स्टॉप लॉस रहेगा। ऊपर क्लोज करो, नहीं यार रिजेक्शन नहीं, ऊपर क्लोज करना है। कॉस्ट टू कॉस्ट अभी भी सौ डेढ़ सौ का लॉस चल रहा है, 200। ये कैंडल ऐसा नहीं बनना चाहिए। अगर जा रहे हो ऊपर तो आराम से जाओ। bank Nifty का क्या हाल है? bank Nifty भी ट्राई कर रहा है ऊपर जाने का, लेकिन धीरे धीरे। यार ये रिजेक्शन ले लिया है एंड मुझे इस ट्रेड को let's see एक बार और देखते हैं। ईएमए के नीचे अभी क्लोज नहीं किया है।
सारा चीज़ इस कैंडल पे डिपेंड करता है। अगर ये बुलिश कैंडल क्लोज करेगा तो मैं ट्रेड को होल्ड करूँगा। अ, लग तो रहा है कि बुलिश कैंडल जाने वाला है ये, वरना अगर कोई रिजेक्शन ले लेता है ऊपर से तो यार होल्ड करने से कोई फ़ायदा है नहीं, क्योंकि मूवमेंट आना चाहिए तो अभी अच्छा खासा मूवमेंट आएगा, वरना मार्केट साइडवेज हो सकता है। जी नहीं, हमारा लॉस करवा के रहेंगे आज ये। चलिए मैं ट्रेड को कट कर रहा हूँ छोटे से लॉस में। इसमें तो क्या पता एक दो पॉइंट का लॉस हुआ होगा। सात सौ छब्बीस रुपये का लॉस हुआ है। एंड आज डे को यहीं पे क्लोज करते हैं। देखो मैं ट्रेड को बस एक रीज़न की वजह से क्लोज किया हूँ, ये ऊपर जाके रिजेक्शन ले लिया है। इस कैंडल में काफ़ी ज़्यादा लोग एंट्री किए होंगे, आज के हाई को क्रॉस किया होगा तो, और उन सारे लोगों का एस एल हिट करने मार्केट वापस नीचे आ गया। ठीक है, तो और एस एल हंटिंग की तरफ मार्केट अगर नीचे जाएगा ना तो यहाँ पर अच्छा खासा लॉस हो सकता है, ऐसा मेरा मानना है। ठीक है, एंड नहीं हो पाएगा, मतलब बाइंग की तरफ जाना तो चाहिए था, बट ओके यहाँ पे वापस क्रॉस कर रहा है, नहीं नहीं <laughs> नहीं हो पाएगा। इस ट्रेड को सही किए कट कर दिए। एंड ओवरऑल आज 700 के लॉस में क्लोज करते हैं डे को। सात सौ छब्बीस रुपये का लॉस हुआ है, देख सकते हो। <clears throat> नहीं नहीं नहीं, मार्केट सही नहीं है यार। ओ हो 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 हो। चलिए ठीक है, आपका हर दिन सेटअप काम नहीं करेगा, आप हर दिन प्रॉफिट नहीं कर पाओगे, किसी दिन लॉस भी लेना ज़रूरी है। एंड आज 726 का लॉस में क्लोज करते हैं हम लोग। वैसे वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट ज़रूर करना। एंड मैं ट्राई करता हूँ कुछ हमेशा चीज़ सिखाने का, कुछ हमेशा बताने का, मेरा एक्सपीरियंस शेयर करने का। अगर वो एक्सपीरियंस आपको थोड़ा सही लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye, take care.